इधर राजधानी रांची के hotwarjail में ईडी अधिकारियों के विरुद्ध साजिश रचने के आरोप में ईडी ने hotwarjail के बड़ा बाबू, जेलर और जेल अधीक्षक से पूछताछ की है। मिली जानकारी के अनुसार ईडी की जांच में जेल अधीक्षक हामिद अख्तर के सहयोग नहीं करने की खबर सामने आ रही है। ऐसे में दीपावली के बाद फिर जेल अधीक्षक से ईडी पूछताछ कर सकती है। और हमारे सहयोगी अंजनी तमाम जानकारियों के साथ लाइव जुड़ चुके हैं न्यूज रूम से। अंजनी, पहले तो ईडी के अधिकारियों के विरुद्ध जेल में साजिश करने की बात सामने आई, उसके बाद बड़ा बाबू से लेकर के जेलर सभी से पूछताछ की गई है ईडी कार्यालय में। और बीते दिनों जेल अधीक्षक से जो पूछताछ हुई है, ये खबर सामने आ रही है कि उनका सहयोग नहीं मिला इस पूछताछ में। क्या कुछ जानकारी है?
हाँ देखिए, ये हामिद अख्तर जो है बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल के वो सुपरिटेंडेंट हैं और कल उन्हें सम्मन, जब पहले सम्मन किया गया था तो वो कल की जो उनकी जो तिथि थी वो अपने मुकम्मल जो समय है उससे पहले वो ईडी के दफ्तर पहुंचे थे और ईडी के तरफ से जो सवाल किए गए हैं, जो जानकारी सूत्रों के हवाले से मिल रही है कि सवालों का वो पुख्ता जानकारी नहीं दे पा रहे हैं, तो उनके जवाब से ईडी बहुत संतुष्ट नहीं है और यही वजह है कि पर्व त्योहारों के बाद जो है एक बार फिर जेल सुपरिटेंडेंट को फिर से बुलाने की बात कही जा रही है। और देखिए, ये जो पूरा मामला है, तमाम चीज़ों पे आप गौर करेंगे तो एक साजिश का एक आरोप लगा है। एक तरफ ईडी को भी तमाम चीज़ों के सबूत इकट्ठे करने हैं और वहीं यदि अंदर में ये गतिविधियां चल रही थी तो उन तमाम चीज़ों को लेकर क्वेश्चनायर भी ईडी ने तैयार किए हैं और जिसमें बड़ा बाबू हो दानिश और उसके बाद जेलर जो है नसीम खान, उनसे सवाल जवाब हुआ है। अब जब ईडी जो है आने वाले समय में तीनों के साथ एक साथ बातचीत करेगी ईडी, ये खबरें हम आ रही हैं। तो हमें लगता है कि जिन चीज़ों को लेकर ईडी पूरी तलाश में है वहाँ तक अभी ईडी पहुँच नहीं पाई है। और जो महत्वपूर्ण जो चीज़ है वो है सीसीटीवी फुटेज।
जी।
और सीसीटीवी फुटेज के बारे में ये बताया जा रहा है कि वहाँ काफ़ी संख्या में कैमरे लगे हैं और कुछ फुटेज जो है अपने आप डिलीट भी होते हैं, तो उन चीज़ों को भी प्रूफ करना होगा हामिद अख्तर को, क्योंकि सिर्फ कहने से नहीं होगा, लेकिन ईडी के पास जो इन्फॉर्मेशन है उनके उनका क्या जवाब इन्हें मिलता है। और उसके बाद जो है ईडी आगे का।
बिल्कुल अंजनी, और हम भी ये जानना चाहेंगे कि जब पूछताछ आगे बढ़ती है तो जो जेल अधीक्षक है वो क्या कुछ इसका जवाब देते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया अंजनी तमाम जानकारियों के लिए।
तो बता दें कि ईडी द्वारा लगातार जांच जारी है और जेल, जेलर हो, बड़ा बाबू हो या फिर जेल अधीक्षक, उनसे पूछताछ की जा रही है। बार बार तथ्यों को खंगाला जा रहा है और हामिद अख्तर जिस तरीके से खबर आ रही है कि वो सहयोग नहीं कर रहे हैं पूछताछ में, तो दोबारा उन्हें पूछताछ के लिए दीपावली के बाद बुलाया जा सकता है।